Daravani Raaten यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। भूत, प्रेत, पिशाच और शैतानों की रोमांचक कहानियां आपको इस चैनल पर सुनने को मिलती हैं। अगर आपको ऐसी ही वीडियोस देखना पसंद है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हेडफोन लगा लें, कमरे की लाइट्स ऑफ कर लें, क्योंकि ये वक्त हो रहा है डरने का। हेलो दोस्तों, मेरा नाम रूसो है और मैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का रहने वाला हूँ। कहाँ से करूँ अपनी कहानी की शुरुआत, क्योंकि मेरी ज़िंदगी बहुत ही अजीब रही है। इस समय मैं होमलेस हूँ, मेरे पास कोई घर नहीं है और ये शायद मेरी ज़िंदगी की की हुई उन गलतियों के कारण हुआ है। मैंने अपना घर बेचकर, सारी ज़मीन बेचकर एक बिज़नेस शुरू किया था और वो बिज़नेस भी अच्छा चलने लगा था, जिसके बाद मेरे पास ढेर सारे पैसे आने शुरू हो गए। लेकिन मेरा जो बिज़नेस पार्टनर था वो धोखेबाज था और मैं ये समझ ही नहीं पाया। पाँच सालों की मेहनत और मेरी गर्लफ्रेंड, सब कुछ उसने मुझसे छीन लिया। उसने कब मुझसे पेपर अपने नाम करवाए, कब पूरे के पूरे जैसे शेयर्स अपने नाम करवा लिए, मैं समझ ही नहीं पाया। मुझे उस काम से निकाल दिया जिसकी शुरुआत मैंने की थी और उसके बाद दोबारा ज़िंदगी जीने की मैंने कोशिश नहीं की। मुझे लगा अब मैं अपने काम से निकाला जा चुका हूँ, घर मेरे पास मौजूद नहीं है, बैंक बैलेंस मेरे पास था नहीं, तो मैं रह कहाँ सकता था। सड़क पर, सड़क पर ही एक गत्ते के डिब्बे में मैं रहने लगा। शुरू शुरू में मुझे लग रहा था मरना ही सही है, लेकिन किसी ने मुझे ज्ञान दिया, मरने से कुछ नहीं होगा, जिंदगी हमें दोबारा एक मौका देती है। बस उसी मौके का इंतज़ार करता रहा। मेहनत करने का अब मन नहीं था। कितने सालों तक मैंने मेहनत की थी, उस कंपनी को शुरू किया था। अब मुझे डर लगा करता था मैं दोबारा सालों की मेहनत करूंगा, कोई मुझसे मेरा वो काम छीन कर चला जाएगा। मैं डरने लगा था। अब यहीं पड़ा रहता हूँ, मांगता नहीं। अगर कोई कुछ दे जाता है तो मुझे लगता है शायद भगवान ने दिया होगा। भगवान मुझे मारना नहीं चाहता, लेकिन मैं खुद कबूल कर चुका हूँ, जब कुछ खाने को नहीं मिलेगा मौत के घाट खुद ब खुद उतर जाऊंगा। इंतज़ार कर रहा हूँ जिंदगी के उस मोड़ का।
अचानक ये सोमवार का दिन था, मेरे बगल में किसी ने जैसे फ़ोन गिरा दिया। पहले तो मुझे लगा कोई फ़ोन यहाँ गिराकर चला गया होगा या उससे गलती से गिर गया होगा। मैंने वो फ़ोन उठाया, मैं इधर उधर झांकने लगा। ये आवाज़ अभी अभी आई थी, जैसे ऊपर से नीचे फ़ोन गिरा हो। आसपास देखा था मैंने, कोई मौजूद ही नहीं था। ऊपर कोई मौजूद नहीं था। आखिर मेरी बगल में ये फ़ोन किसने गिराया? क्या कोई मुझे फ़ोन देना चाहता था या बेवजह ही किसी का फ़ोन यहाँ गिर गया? भिखारी समझकर मुझे कोई फ़ोन गिफ्ट कर गया। मैंने वो फ़ोन उठाया। उस फ़ोन में कोई सिम नहीं थी, लेकिन पूरी तरह से चार्ज था। साथ में किसी ने अडेप्टर भी फेंका हुआ था। मैं इसे देखते ही समझ गया कि चार्जिंग अडेप्टर भी है, फ़ोन भी है। भिखारी समझकर किसी ने मुझे फ़ोन दिया है जो उसके किसी काम का नहीं था। मैं मुस्कुराने लगा था। मैं उस फ़ोन के साथ क्या करने वाला था? कुछ नहीं हो सकता था। उसमें सिम भी नहीं थी, लेकिन मैसेजेस में एक मैसेज पड़ा था। शायद किसी ने मेरे लिए मैसेज छोड़ा होगा, भिखारी समझकर मुझे ये गिफ्ट दिया होगा और अच्छे कर्म की तरह मेरे लिए मैसेज भी छोड़ा होगा। मैंने उस मैसेज को खोला और उसमें अजीब सी बात थी। तुम बहुत खास हो, तुम्हें मुझ पर यकीन करना होगा, मैं तुम्हारी ज़िंदगी बदल सकता हूँ। ये पढ़ने के बाद मैं इधर उधर झांकने लगा, कहीं किसी ने कोई कैमरा तो नहीं छिपाया हुआ, मेरे साथ कोई प्रैंक तो नहीं कर रहा। फिर मैं मन ही मन मुस्कुराने लगा। ज़िंदगी ने जिसके साथ प्रैंक किया हो, अगर कुछ और लोग भी प्रैंक कर ले, इसमें बुरा नहीं है। मैं काफ़ी समय तक इंतज़ार करता रहा। उसके बाद मैं इधर उधर देखता रहा, कोई नज़र नहीं आया। एक घंटे तक वहाँ कोई आया ही नहीं। आखिर मुझे ऐसा फ़ोन देने का मतलब क्या है? जब मैंने अपनी जेब में रखा वो फ़ोन निकाला, मैं देखने लगा इसमें और क्या मौजूद है, क्या तस्वीरें तो नहीं खींची हुई, कुछ ऐसी चीज़ जो मेरे काम की हो। लेकिन मैंने ध्यान दिया, उसमें एक और मैसेज आया हुआ था। मैंने जल्दी से सिम चेक की, उसमें सिम नहीं डली हुई थी। उस फ़ोन में इस तरह से मैसेज बढ़ ही नहीं सकता था, लेकिन एक नया मैसेज आया हुआ था जो हैरानी का सबब बन गया। मैंने जब वो मैसेज पढ़ा, उसमें जानकारी ही कुछ अजीब सी थी। उसमें लिखा गया था, तुम्हें सबसे पहले तो मुझ पर भरोसा करना होगा। अगर तुम मुझ पर भरोसा नहीं कर सकते तो हम काम को आगे नहीं बढ़ा सकते। मैं तुमसे बात करना चाहता हूं, लेकिन सबसे पहले तुम्हारा भरोसा जीतना चाहता हूं। बस यही था मैसेज में। मैं खड़ा होकर बोलने लगा, कौन हो तुम? मुझे तुम पर भरोसा है। मैं मैं तुम पर भरोसा करने को तैयार हूं। तुम्हें सामने आना चाहिए। कोई सामने नहीं आया। कुछ समय मैंने ऊंची आवाज में दूर दूर तक बोला था, कोई तो हो जो सामने आना चाहे।
कोई सामने नहीं आया था, लेकिन उस फ़ोन में एक और मैसेज आ गया था। तुम्हें ऊंची आवाज़ में बोलने की ज़रूरत नहीं है, अगर तुम हल्की सी आवाज़ में भी बोल दो या इस मैसेज का रिप्लाई कर दो, मुझे पता चल जाएगा। लेकिन मैं तुम्हें सिर्फ मैसेज के ज़रिए या फ़ोन के ज़रिए ही बात बता सकता हूँ। सबसे पहले तुम्हें मुझ पर भरोसा करना होगा और जो काम मैं कहता हूँ पहले वो करने होंगे, यकीन करते हुए। मैं अब हल्की सी आवाज़ में कहने लगा, लेकिन तुम हो कौन? कहाँ पर हो तुम? क्या तुम करीब ही हो? इस फ़ोन में सिम तो नहीं है, मैसेज अपने आप कैसे आ रहे हैं? क्या ये फ़ोन तुमने हैक कर रखा है? मैं कुछ समझ नहीं पा रहा। चलो ठीक है, तुम तुम कोई काम करवाना चाहते हो ना, तो मैं काम करने को तैयार हूँ, लेकिन वो काम मुश्किल नहीं होना चाहिए। मुश्किल काम मैं कर नहीं पाता। मैं ज़िंदगी में भी मुश्किल काम कर चुका हूँ, लेकिन हार गया हूँ, तो मैं तुम्हारे शायद ही किसी काम आऊँ। कुछ समय कोई मैसेज नहीं आया, लेकिन फिर मैसेज आया। मैं एक लोकेशन तुम्हें बताता हूँ, तुम्हें उस जगह जाना होगा, वहाँ तुम्हें एक ख़ास चीज़ मिलेगी। वो चीज़ पाने के बाद शायद तुम्हें कुछ प्रतिशत मुझ पर भरोसा हो। उसके बाद मैं जो जो तुम्हें बताता जाऊंगा तुम्हें मुझ पर भरोसा करते जाना है। बात बहुत गहरी है, तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं होगा, लेकिन पहले मुझे तुम्हारा यकीन जीतने दो। उसने कहा था एक ख़ास लोकेशन, और ये यहाँ से सात किलोमीटर दूर वाला एक पब्लिक गार्डन था। वहाँ की जानकारी मुझे दी थी और कल सुबह सात बजे मुझे वहाँ पहुँचना था। तो अगली सुबह पाँच बजे मैंने चलना शुरू कर दिया। सात बजे तक मैं वहाँ पहुँचा। सात किलोमीटर काफ़ी लंबा सफ़र होता है। अगर आप गाड़ी चलाते हैं तो आपके लिए ये असंभव कार्य होगा, लेकिन मैं तो होमलेस हूँ। कभी कभी खाना ढूंढने के लिए भटकना पड़ता है, दूर दूर तक जाना पड़ता है, डर लगा रहता है कोई पकड़ ना ले, कोई चोर कह के पीट ना दे। इसीलिए इतना लंबा सफ़र कई बार करता ही रहता हूँ। इस बार भी वो सफ़र करके मैं गार्डन में पहुंचा था और जैसा उस मैसेज में बताया गया था, पीछे वाली वो झाड़ियाँ जहाँ बहुत ज़्यादा गंदगी है, वहाँ कीचड़ भी काफ़ी ज़्यादा है और गंदगी पड़ी हुई है, बदबू काफ़ी ज़्यादा आती है। उस जगह जाना है, उन झाड़ियों को हटाना है। काले रंग का लिफाफा होगा गंदगी में पड़ा हुआ, वहाँ गोबर भी होगा और उसमें हाथ डालना है, लिफाफा बाहर निकालना है। उस लिफाफे में जो चीज़ होगी वो तुम्हारी है। बस ये लिखा था। क्या चीज़ है उसमें? मुझे पहले लगने लगा यह कोई प्रैंक लगता है। उस गंदगी में मैं हाथ डालूंगा, ये अजीब नहीं लगेगा?
लेकिन मैं गंदा ही तो रहता हूँ, मुझसे भी बदबू आती है, नहाने का मौका ही नहीं मिलता। मैंने हाथ डाला, लिफाफे को बाहर निकाला। लिफाफा काफ़ी गंदा था, लेकिन कीचड़ में एक जगह साफ पानी भी मौजूद था। मैंने लिफाफे को उस साफ पानी से बिल्कुल अच्छी तरह से साफ किया। आसपास कई लोग थे जो उस पब्लिक पार्क में घूमने आए हुए थे। मेरे फटे हुए कपड़े देख वो इस तरह से घूर रहे थे जैसे मैं कोई चोर हूं, लेकिन मैं नजरें झुकाए हुए पानी में उस लिफाफे को साफ करके उसमें कुछ भारी चीज थी, उसे मैंने जेब में डाल लिया। उसे जेब में डालने के बाद मैं वापस अपने उसी गत्ते वाले घर की तरफ निकला। वैसे तो मेरे पास कोई घर मौजूद नहीं था, लेकिन यहाँ सड़क पर अगर आप खास जगह रहना शुरू कर दें तो पुलिस वाले भी आपको भगाते नहीं। जब रहने का कोई ठिकाना ही ना हो तो आपको उस जगह से कौन भगाएगा, कौन अपने हाथ गंदे करना चाहेगा। चलता चलता मैं उस जगह पहुंचा था। डरता डरता मैंने लिफाफा खोला था, कोई ऐसी चीज़ ना हो जो मुझे मुसीबत में डाल दे। जब मैंने वो लिफाफे को खोला था, उस लिफाफे में एक घड़ी थी। ये चांदी की घड़ी लग रही थी। चांदी की पहचान है। मैं चांदी की घड़ियां पहना करता था, महंगी महंगी अंगूठियां पहना करता था। वो तो मुसीबत मुझे यहाँ तक ले आई, वरना उन चीज़ों को मैंने भी देखा है। ये चांदी की घड़ी थी, काफ़ी महंगी वाली, लेकिन मुझे हैरानी इस चीज़ की थी, कोई वहाँ मेरे लिए चांदी की ये घड़ी क्यों फेंकेगा? अगर वो मुझे देना चाहता तो मेरे हाथ में भी दे सकता था। कहीं ऐसा तो नहीं किसी अमीर की ये चांदी की घड़ी वहाँ गुम हो गई हो, उसे पता हो किस गंदगी में है, लेकिन वो खुद अपने हाथ गंदे नहीं करना चाहता हो। और अब वो इस चांदी की घड़ी को मुझसे लेगा और मुझे शायद कुछ डॉलर दे देगा। मैं मैसेज का इंतज़ार कर रहा था और जब मैसेज आया मुझे लगा ऐसी ही बात होगी, लेकिन मैसेज में लिखा हुआ था, ये घड़ी तुम्हारी है और मैं तुम्हें बताता हूँ कहाँ पर तुम इस घड़ी को बेच सकते हो। कोई तुम्हारी तरफ नहीं देखेगा, कोई नहीं कहेगा कि ये चोरी की है या नहीं। तुम उस जगह इस घड़ी को बेच आना, जो पैसे तुम्हें मिलेंगे वो तुम्हारे। मैं उस जगह पहुंचा, घड़ी को बेचा। ये एक ऐसा आदमी था जो पुरानी चीज़ें खरीदा करता था और उसने मुझसे सवाल नहीं किया। भले ही जो कीमत बनती थी उसने उससे आधी दी, लेकिन बिना सवाल पूछे मेरे हाथ में पैसे पकड़ा दिए। उसने 200 डॉलर दिए थे और 200 डॉलर से मैं काफ़ी दिनों तक अच्छा खाना खा सकता था। वो 200 डॉलर जेब में डाले हुए मैं सीधा अपने उसी छोटे से गत्ते के घर में आ गया था। काफ़ी ज़्यादा खुश, काफ़ी ज़्यादा हैरान। कौन है जो ये मोबाइल मुझे देकर गया है? मैसेज के ज़रिए मुझे बताता है क्या करना है। मेरा भरोसा जीतना चाहता है, लेकिन वो मेरा भरोसा जीतना क्यों चाहता है? कहीं मुझसे कोई बुरा काम तो नहीं करवाना चाहता? कहीं वो ऐसा तो नहीं सोच रहा कि मैं कोई और ही हूं?
मुझे नहीं पता था, लेकिन मैं उसके मैसेज का इंतज़ार करने लगा और जब उसका मैसेज आया, उसने कहा, अगर तुम खुश हो तो मुस्कुराओ, मैं समझ जाऊंगा और मेरा धन्यवाद करना। सच में हल्की सी आवाज़ में मुस्कुराकर मैंने कहा, धन्यवाद, कुछ कुछ दिनों के लिए अब मैं अच्छा खाना खा सकता हूँ, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मैसेज आया, अगर एक और काम करना चाहते हो, अगर मुझ पर भरोसा है, मैं कोई मुश्किल काम नहीं कहूँगा, मैं तुम्हारी ज़िंदगी बदलना चाहता हूँ। मैं खुश हो गया। मैंने फिर से हल्की सी आवाज़ में कहा, बताओ बताओ मुझे क्या करना होगा, मैं काम करने को तैयार हूँ, लेकिन कोई मुश्किल काम मत देना। फिर से मैसेज आ गया और इस बार जो मुझे बताया गया वो हैरानीजनक था। उसने कहा था, इस 200 डॉलर से कुछ खाना मत खाना, इससे एक ऐसा कपड़ा लेना जिससे पूरे के पूरे शरीर को ढका जा सके। काले रंग का रेनकोट, काले रंग के रेनकोट को खरीदना जो 200 डॉलर का आता है, वो काफ़ी महंगा होता है, लेकिन उसे अपने पास रखना और मैं जहां कहूँगा वहां पर जाना और ये रेनकोट तुम्हें किसी को देना है एक हज़ार डॉलर में, और हो सकता है एक हज़ार डॉलर से ज़्यादा भी मिल जाए। मैं हैरान हो गया। अब उस पर भरोसा करने का समय था। एक बार तो मेरा मन कर रहा कुछ खाने की चीज़ खरीद लूं, लेकिन उसने खुद पर भरोसा करने के लिए कहा है। अगर वो चाहता ये पैसे मेरे कभी बनते ही नहीं, तो 200 डॉलर से मैं वो रेनकोट खरीदने के लिए ग्रॉसरी स्टोर में गया। वहाँ सबकी नज़रें मुझ पर थी। फटे कपड़े, इस तरह भिखारी लग रहा था, लेकिन जेब में 200 डॉलर और 200 डॉलर का महंगा वाला रेनकोट जिसके आर पार नज़र नहीं आता और डिज़ाइन ऐसे बने हुए थे, देखने में वो हुडी वाली एक लंबी स्वेट शर्ट और साथ में जुड़ी हुई पैंट लग रही थी, लेकिन असल में वो रेनकोट था। महंगे थे और अमीर लोग इसे खरीदा करते थे, इसीलिए सबकी नज़रें मुझ पर थी। मेरे पास खाने की चीज़ नहीं है, पहनने के लिए कपड़ा नहीं है। 200 डॉलर का मैंने वो रेनकोट खरीदा, लेकिन फिर भी मैं शर्मिंदगी का एहसास कई बार कर चुका था। मेरे लिए ये कोई नई चीज़ नहीं थी। मैंने वो रेनकोट वहां से निकाला और मुझे बताया गया था, ये रेनकोट लेकर शाम के छः बजे खास जगह पर पहुंचना है और वहां हाथ में ये रेनकोट पकड़कर खोलकर रखना है और जो तुम्हारे पास आएगा उसे रेनकोट देना है बोलकर, और उससे हज़ार डॉलर मांगने हैं। दो सौ के हज़ार बन जाएंगे। मैं उस जगह पहुंच गया, शाम का इंतज़ार करने लगा और मुझे नहीं पता था रेनकोट का कोई खास इस्तेमाल होगा या नहीं।
लेकिन हैरानी वाली बात, चार बजे बारिश शुरू हो गई। बारिश इतनी तेज थी कि कुछ दिख नहीं रहा। मुझे थोड़ी ठंड लग रही थी, लेकिन जो जगह मेरे लिए बताई गई थी वहां पर जैसे उस दीवार पर छज्जा सा बना हुआ था। मैं उस छज्जे के नीचे खड़ा हो गया। बारिश काफ़ी ज़्यादा तेज़ थी और समय नज़दीक आता जा रहा था। लेकिन क्या सच में ये फ़ोन वाले उस आदमी का कोई दोस्त होगा, कोई जान पहचान वाला होगा? मैं उससे बात करने की कोशिश ज़रूर करूँगा। मुझे इतना तो पता चले कौन है जो इस तरह से मेरी मदद कर रहा है और क्या सच में वो मेरी मदद कर भी रहा है या बस उसे रेनकोट चाहिए था। दो सौ डॉलर भी तो उसी के हैं और उसने वो घड़ी भी मुझसे बिकवा दी। मैं वहाँ इंतज़ार करता रहा और जैसे ही समय नज़दीक आया वहाँ पुलिस की गाड़ियों का सायरन बजना शुरू हो गया था। आसपास पुलिस की कई गाड़ियाँ थीं जिनकी आवाज़ यहाँ गूंज रही थी। मैं वहीं पर खड़ा, तभी मैंने देखा एक चलती हुई गाड़ी से आदमी उतरा। वो गाड़ी आगे की तरफ निकल गई। वो ड्राइविंग सीट पर था, जैसे पुलिस से बचने के लिए गाड़ी से उतर गया और जल्दी से उसने वो एक तरफ वाली खिड़की बंद कर दी। पुलिस वाली वो गाड़ियां उस गाड़ी के पीछे ही थी और वो तो उतर चुका था। उसने मेरे करीब आकर कहा, मैं मैं छिपना चाहता हूँ, कुछ दो, कुछ दो मुझे मुझे पहनने के लिए। मैंने वो रेनकोट आगे की तरफ कर दिया। हज़ार डॉलर, मैं इसके हज़ार डॉलर लूँगा। उसने अपनी जेब में हाथ डाला, गीले हो चुके उसके वो हज़ार डॉलर के नोट वो उसने मेरे हाथ में पकड़ा दिए। सौ सौ डॉलर के दस नोट थे वो। मैं उन नोटों को गिनना नहीं चाहता था, लेकिन उसने वो रेनकोट जल्दी से खोला, पहना और उसके बाद सड़क पर दूसरी तरफ चलने लगा। वो बिल्कुल अनजानों की तरह चल रहा था और उसने कपड़े भी बदल लिए थे। वो दूर निकल गया। पुलिस वाले आसपास जांच कर रहे थे और उन्होंने मुझसे भी पूछा, क्या यहाँ कोई उतरा था? मैंने कहा, मुझे नहीं पता, मैं उस तरफ देख नहीं रहा था। उन्हें किसी होमलेस पर यकीन कभी नहीं होता। मैं वो हज़ार डॉलर लेके वहाँ से निकल पड़ा था। वापस आने में काफ़ी ज़्यादा समय लगा, लेकिन जब मैं अपने उस गत्ते वाले घर पर पहुंचा, बारिश वहाँ भी हुई थी, गत्ता वो भी भीगा था, लेकिन हज़ार डॉलर मेरी जेब में थे और मैं हैरान हो चुका था। आखिर ये फ़ोन वाला इंसान जो भी है, उसे कैसे पता कि वहाँ पर उस रेनकोट की ज़रूरत उसे पड़ेगी और उसकी जेब में हज़ार डॉलर भी होंगे और पुलिस वाले उसके पीछे होंगे। ये हैरानी वाली बात थी जो मेरे दिमाग के ऊपर से निकले जा रही थी और मैं इंतज़ार कर रहा था कब उसका मैसेज आएगा, मैं उससे जानना चाहूँगा।
लेकिन उसका मैसेज आया ही नहीं। रात के वक्त उसका फ़ोन आया और जब मैंने उससे फ़ोन पर बात की, मैंने सबसे पहले उससे सवाल यही पूछा। वो घड़ी वहां पर मिली। मुझे पहले लग रहा था तुमने वहां पर घड़ी रखी होगी, लेकिन अब मुझे नहीं लग रहा कि तुमने वहां घड़ी रखी है। लेकिन तुम्हें पता था किसी की खोई हुई घड़ी वहां पर मौजूद है और तुम्हें यह भी पता था अगर मैं वो महंगे वाला रेनकोट लेकर वहां पर खड़ा रहूंगा तो वो आदमी जो पुलिस से भाग रहा है वहां पर उतरेगा और उस रेनकोट का इस्तेमाल करेगा। लेकिन ये तुम कैसे जान पाए? तुम तुम क्या देख सकते हो मुसीबत में कौन होता है? तब वो आदमी के वो पहले शब्द थे, क्या अब तुम मुझ पर ज़रा सा भरोसा कर सकते हो? क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा है? और मैं सोचने लगा, क्या मुझे इस पर भरोसा करना चाहिए? अब तक तो उसने मेरी मदद ही की थी और ये कोई साधारण मदद नहीं थी। हज़ार डॉलर कभी मुझे किसी ने नहीं दिए थे। इससे काफ़ी लंबे समय तक बहुत कुछ कर सकता हूँ मैं और इससे छोटा मोटा काम भी खोल सकता हूँ। अच्छी मदद हो गई मेरी ये तो। लेकिन उसने कहा, तुम्हें मुझ पर पहले यकीन करना होगा। धीरे धीरे मैं तुम्हें जो बताता जाऊंगा तुम्हारा यकीन जीतता जाऊंगा। अगर मैंने पूरा सच अभी बता दिया शायद तुम मुझ पर यकीन नहीं करोगे या मुझ पर हंसना शुरू हो जाओगे। मैंने कहा, नहीं, मैं तुम पर नहीं हंसता, तुमने मेरी मदद की है। उसने कहा, हर कड़ी के साथ कड़ी जुड़ती जाएगी। अभी बस तुम इतना भरोसा कर लो कि मैं तुम्हें कोई छोट-मोट काम करने को कहूँ तो वो काम तुम्हें करने होंगे। हमारे पास ज़्यादा समय नहीं है, तुम्हें वो काम करने होंगे, इससे तुम्हें फ़ायदा होगा और मैं अंत में बताऊंगा कि मुझे इससे क्या फ़ायदा हो रहा है। मैं वो पूरा दिन सोचता रहा था, आखिर इस फ़ोन पर वो कॉल कैसे कर पा रहा है, मैसेज कैसे कर पा रहा है। ये बात भी मैंने उससे पूछी नहीं। वो मुझे अपने ऊपर यकीन करने को कह रहा है, लेकिन मैं बाहर बाहर से उस पर यकीन कर पा रहा हूँ। अंदर से यकीन कीजिए किसी पर यकीन रहा ही नहीं। मैं ऐसे दिन भी देख चुका हूँ जिस पर पूरा यकीन किया करता था। मेरी मंगेतर वो भी मुझे छोड़ गई पैसों के कारण, इसीलिए अब मैं किसी पर भरोसा नहीं कर सकता। लेकिन वो भरोसा जीतने की पूरी कोशिश कर रहा था। आगे मुझे क्या-क्या करना होगा मैं समझ नहीं पा रहा था, लेकिन शायद वो समझाने पर तुला हुआ था। अगले दिन उसने सबसे पहला काम मेरे लिए यही किया। उसने कहा, ब्लूटूथ तुम्हें लेना होगा, फ़ोन जेब में डालो, कान पर ब्लूटूथ लगाओ और उसके बाद मैं जैसा कहता हूँ तुम्हें वैसा करते रहना होगा।
मैंने हामी भर दी। उसने मुझे एक ऐसी जगह पर जाने के लिए कहा जहां जुआ खेला जाता था और उसने कहा था, दो सौ डॉलर के हेडफोन ब्लूटूथ तुमने ले लिए हैं, अब तुम्हें आठ सौ डॉलर का जुआ खेलना होगा। मैं पहले से जुए के खिलाफ रहा हूँ। जुए में कभी किसी का फ़ायदा नहीं होता, वरना जिन्होंने ये जुए की दुकानें, ये कसीनो खोल रखे हैं, इन्हें क्या फ़ायदा अगर हर कोई जीत कर ही चला जाए। हज़ारों लाखों में कोई एक जीतता है, बाकी सारे पैसे उनकी जेब में पड़ते हैं, और अगर कोई जीतना शुरू हो जाए वो जानबूझकर उसे हराना शुरू कर देते हैं, यानी वो अपना ही फ़ायदा देखते हैं। मेरे पास आठ सौ डॉलर थे, लेकिन क्या उसकी बात मानकर वहाँ मुझे आठ सौ डॉलर लगाने चाहिए? मैंने उसे फ़ोन पर कहा था, देखो अगर कोई और तरीका हो तो तुम बता सकते हो, यहाँ किस्मत का खेल होता है, मुझे ये तक पता नहीं मैं जीत पाऊंगा या नहीं, सारे सारे पैसे चले तो नहीं जाएंगे। उसने कहा, मुझ पर यकीन करो, मैं जैसा जैसा कहता हूँ तुम्हें वैसा वैसा करते रहना होगा। मैं अब उस दुकान पर चला गया था। ये छिपी हुई दुकान थी जहाँ पर सट्टा खेला जाता था, और मुझे देखकर पहले तो वो भगाने की कोशिश कर रहे, लेकिन जेब में जब मैंने आठ सौ डॉलर दिखाए तो वो मुझे अंदर बुलाने लगे। एक होमलेस जिसके पास आठ सौ डॉलर आए हों, शायद वो चुरा कर लेकर आया हो और यहाँ सारे के सारे पैसे देकर जाएगा, इसीलिए वो खुश थे। मुझे इंतज़ार था फ़ोन पर मुझे वो क्या कहता है। उसने कहा, नंबर सात सौ बानवे, तुम्हें सेवन नाइन टू चूज़ करना होगा और एक घंटे का इंतज़ार करो, लकी ड्रॉ आने ही वाला है। मैंने वो नंबर का चुनाव किया, आठ सौ डॉलर उस पर लगा दिए और वो मुस्कुरा रहे थे। मैंने एक ही नंबर पर सारी रकम लगा दी। यहाँ ऐसा करने वाले बहुत कम होते हैं। हारा तो आठ सौ डॉलर चले जाएंगे, जीता तो मेरे पास बारह हज़ार डॉलर होंगे। लेकिन बारह हज़ार मिल भी पाएंगे या नहीं मुझे नहीं पता था। कहीं कम मिले या कुछ और हुआ फिर मैं क्या करूँगा। मैं एक घंटे वहाँ इंतज़ार करता रहा और एक घंटे बाद लकी ड्रॉ के ज़रिए पहला इनाम निकला था, यानी जो चुनाव होता सारी रकम उसके नाम होती। बारह हज़ार डॉलर आठ सौ के बन गए और मैंने वो बारह हज़ार डॉलर जेब में डाले। वो जो सट्टा खेलने वाले थे, जहां वो चलाया जाता, वो सब कह रहे तुम्हें और जगह लगाने होंगे, तुम्हारी किस्मत बहुत तेज़ है, ज़्यादा से ज़्यादा खेलो, आज ज़्यादा से ज़्यादा खेलो, बहुत पैसे बनेंगे। लेकिन ब्लूटूथ पर मेरे उस साथी ने कहा था, वो रकम जेब में डालो और वहाँ से निकलने की कोशिश करो। अपनी दूसरी जेब में कुछ ना कुछ रखा हुआ है, जानबूझकर अपना हाथ उसी में डाले रखो। अगर कोई रोकने की कोशिश करे तो जानबूझकर जेब दिखाकर कहना, मेरे पास गन भी है, अगर रोकने की कोशिश करोगे तो मुझे इसका इस्तेमाल करना होगा। मैंने कहा, मेरे पास गन नहीं है। उसने कहा, ये तुम्हें पता है तुम्हारे पास गन नहीं है, सामने वाले को नहीं पता जेब में क्या मौजूद है।
मैंने उन्हें मना कर दिया, मैं और नहीं खेलना चाहता। जब मैं बाहर जा रहा था तो गार्ड बाहर खड़ा था। उन लोगों ने गार्ड को इशारा कर दिया, इसे बाहर मत जाने दो, ये बारह हज़ार जीत कर जा रहा है, इसे यहाँ खेलना ही होगा। गार्ड आगे हाथ करके मुझे रोकना चाहता था और मैंने जेब को हाथ डालकर फुलाकर उसे कहा, रोकोगे तो मैं गन का इस्तेमाल भी कर सकता हूँ। वो घबरा गया, उसका चेहरा उतर गया और वो पीछे हटा, मुझे खुद जाने के लिए कह दिया। उसके बाद वहाँ से मैं निकला था बारह हज़ार डॉलर लेकर। कई लोग थे जो मेरी तरफ देख रहे थे, कई तालियां बजा रहे थे और आराम से मैं वहाँ से निकल आया। वो आदमी जो फ़ोन पर था, फ़ोन काट चुका था, लेकिन फ़ोन करता कहाँ से है, मोबाइल में रेंज तो आती नहीं। ये हो क्या रहा है? जब भी वो फ़ोन करता है, मेरा जो फ़ोन होता है उसकी स्क्रीन ब्लैक हो जाती है और मुझे कभी-कभी अपना वो फ़ोन चार्ज करने के लिए ऐसी जगह पर जाना पड़ता है जहाँ प्लग मिले। मैं तो होमलेस हूँ, मेरे पास बिजली का कोई बंदोबस्त नहीं है। वो सही समय पर ही फ़ोन करता है, जैसे उसे पता चल जाता है मेरे आसपास है, शायद वो मुझे देख सकता है, शायद वो मुझे सुन सकता है, उसे जैसे सब पता होता है। और आज उसने ये भी बता दिया, वो ये तक जानता है कि जीतने वाला नंबर कौन सा है। हैरान हो गया था, मैंने ज़िंदगी में ऐसा एहसास कभी नहीं किया था। कोई ऐसा जो सब जानता है कब पुलिस वाले कहाँ पहुँचते हैं, कौन से नंबर की लॉटरी जीती जा सकती है। ऐसा इंसान तो कुछ भी कर सकता है। मेरे जैसे होमलेस से वो करवाना क्या चाहता है। उसके बाद उसका जब फ़ोन आया, मैंने उससे सबसे पहले यही सवाल किया, कौन हो तुम? सबसे पहले तुम्हें ये बताना होगा तुम कौन हो, तभी मैं तुम पर भरोसा कर सकता हूँ। तुम कुछ बहुत अलग लगते हो, तुम कोई और चीज़ लगते हो, तुम भूत प्रेत लगते हो। और उसने कहा, तुम जो समझना चाहते हो समझ सकते हो, लेकिन तुम्हें मेरा काम करना ही होगा, वरना मुसीबत बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। क्या तुम मुझ पर भरोसा कर सकते हो? क्या तुम सच में मुझ पर भरोसा कर सकते हो? तो मैं बताऊं कि आगे क्या करना है। समय बहुत कम बचा है। मैं सोच में पड़ गया था, आखिर वो कहना क्या चाहता है। अगर कोई ऐसा है जो ये तक जानता है क्या हो रहा है, क्या होने वाला है, तो वो यकीनन मेरी मदद करना चाहता होगा। हो सकता है उसे मुझसे भी कोई काम हो। वैसे इतनी मदद ज़िंदगी में मेरी कभी किसी ने नहीं की, तो मुझे उस पर यकीन तो करना ही चाहिए।
मेरा उस पर यकीन बढ़ गया था और उसने उसके बाद कहा, तुम्हें आगे कुछ और काम करने होंगे, खतरा यहाँ सबसे ज़्यादा है। मैं तुम्हें बताता हूँ तुम्हें कहाँ जाना है, कैसे जाना है। तुम्हें इमरजेंसी पासपोर्ट बनाना होगा, पाँच दिन में बनकर वो आ जाएगा। पहले भी तुम्हारे पास पासपोर्ट था, लेकिन उसे तुम लॉस्ट में डाल देना तो जल्दी बनकर आ जाएगा। इसके बाद तुम्हें अलास्का जाना होगा, एक खास जगह, वहाँ बहुत मुश्किल काम है, वो काम तुम्हें करना होगा। ये सुनते ही मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं मैं कोई ऐसा काम नहीं कर सकता, तुम काफ़ी खतरनाक काम करने को कह रहे हो। देखो, मैं मैं ऐसा वैसा कोई काम नहीं कर पाऊंगा। तब उसने कहा था, अगर तुम मुझ पर भरोसा करते हो तो मैं तुम्हें कुछ सच बता सकता हूं, क्या तुम जानने को तैयार हो? मैंने कहा, हाँ मैं जानने को तैयार हूं। उसने कहा, साल 2019, तुम्हें पता है एक महामारी ने पूरी दुनिया को परेशान किया था। मैंने कहा, हाँ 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 मैं मैं जानता हूँ, यहाँ पर भी मास्क मैंडेटरी कर दिए गए थे। उस समय मेरे पास काफ़ी पैसे थे, मैं बस भीड़ में जाता ही नहीं था, सबसे दूर रहता था। उसने कहा, वो परीक्षण था, परीक्षण एक ऐसी जैविक हथियार का जो भविष्य में इस्तेमाल होने वाला है, और ये परीक्षण में ज़्यादा कोई नुकसान नहीं हुआ, लाखों लोग मरे, लेकिन लाखों बहुत कम है। जो एक महीने बाद होने वाला है तुम्हें उसका तोड़ निकालना होगा, उसे तुम रोक सकते हो। मैं सिर्फ तुम पर भरोसा कर सकता हूं, क्या तुम मुझ पर भरोसा कर सकते हो? कुछ समय सोचने के बाद मैंने कहा, हाँ हाँ मैं यकीन करने को तैयार हूं, लेकिन तुम कैसे बता सकते हो कि सच में एक महीने बाद ये होने वाला है? तब उसने कहा था, मैं भविष्य देख सकता हूं, भविष्य में होने वाली घटनाएं देख सकता हूं और उससे बचने का तरीका भी जानता हूं, और सिर्फ तुम ये काम कर सकते हो। मैं किसी और पर भरोसा नहीं कर सकता, क्योंकि किसी और को मुझ पर भरोसा नहीं होगा। जो काम भरोसे वाला है वो तुम्हें करना होगा। मैं सोच में पड़ा हुआ था, लेकिन मुझे उस पर यकीन नहीं था। हो सकता है कोई मुझे फंसाने की कोशिश कर रहा हो। उसके बाद मैंने उसको कहा था, ठीक है, मैं तुम पर यकीन करने को तैयार हूँ, बताओ मुझे भविष्य की कोई ऐसी घटना जिसे मैं कल या परसों देख पाऊं और मुझे यकीन हो। ये कोई आसान और साधारण घटना नहीं होनी चाहिए, ये कोई बड़ी घटना होनी चाहिए। तब उसने कहा था, कल एक जनवरी साल 2024 तुम्हें कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जिसके बारे में किसी ने सोचा तक नहीं होगा। जापान की सुनामी तुम्हें याद है ना? कल एक और सुनामी आने वाली है। भूकंप सुनामी जापान में दोबारा आने वाले हैं और अभी तक किसी को कुछ नहीं पता।
ये बावन से ज़्यादा भूकंप के झटके होंगे जो जापान पर आने वाले हैं, और दुनिया का कोई वैज्ञानिक, कोई अमीर आदमी ये नहीं बता सकता कि भविष्य में कहाँ भूकंप आने वाला है। अगर कल सच में भूकंप के झटके तुम्हें पता चले न्यूज़ चैनल पर, तो मुझ पर यकीन करना मैं भविष्य देख सकता हूँ, और मैंने वो भविष्य देखा है जो बहुत भयानक होने वाला है, लेकिन तुम रोक सकते हो। क्या तुम तैयार हो? मैंने हामी भर दी। मुझे उस पर यकीन था, लेकिन ऐसा थोड़े हो सकता है। भूकंप के बारे में कोई कैसे पता लगा सकता है? अगर पता लगा सकता है तो मुझे क्यों बता रहा है? उसे बाकियों को बताना चाहिए, वो बाकियों को क्यों नहीं बता रहा? मैं जब अगली सुबह ये खबर सुन पाया था, मेरे होश उड़ गए। पूरी सच्ची बात, भूकंप के झटके सत्ताईस आए थे, बावन नहीं, लेकिन दिन भी कौन सा पूरा हुआ था। ये सुनामी, ये भूकंप के झटके पूरे दिन में बिल्कुल एक ही नंबर पर पहुंच गए। और रात को जब उसका फोन आया, मेरे हाथ कांप रहे थे। इसलिए नहीं कांप रहे थे क्योंकि वो भविष्य देख सकता है, इसलिए कांप रहे थे क्योंकि उसने कहा था भविष्य में क्या होने वाला है वो बहुत ज़्यादा भयानक है। उसने मुझे जैसा कहा था मैंने वैसा वैसा करना शुरू भी कर दिया। मैंने सबसे पहले पासपोर्ट के लिए अप्लाई किया। पाँच दिनों के अंदर इमरजेंसी में मुझे पासपोर्ट मिलने वाला था। मेरे पास बारह हज़ार डॉलर थे। उसका इस्तेमाल मैं अलास्का जल्दी पहुंचने में कर सकता था। फ्लाइट की बुकिंग भी मैंने करवा ली। अच्छे कपड़े भी मैंने खरीद लिए थे। छः हज़ार डॉलर मेरे खर्च हो चुके थे, लेकिन छः हज़ार डॉलर जो बचे थे उससे मैं काफ़ी ज़्यादा काम कर सकता था। मैंने उसके बाद एक गन भी खरीदी और ये मुझे ऐसे लोगों से मिली जो दो नंबर में ऐसी चीज़ें बेचते हैं। एक गन सप्लायर जिसके पास से पाँच हज़ार डॉलर की मुझे गन खरीदनी पड़ी और हज़ार डॉलर मेरे पास बचे थे। खतरा इस बात का था कहीं कोई मुझे पकड़ ना ले, गन मेरे पास हो और किसी ने अगर देख लिया तो मैं बहुत बुरा फंस जाऊंगा। लेकिन मैं फ़ोन पर उससे बात कर पा रहा था। वो कौन था, इंसान था या भूत, मैं समझ तक नहीं पा रहा था। लेकिन वो जैसा जैसा कहता, जहाँ जहाँ से जाने को कहता, वहाँ वहाँ से मैं जाता। बैग भर लिया था मैंने खाने के लिए, वो चीज़ें जो स्वादिष्ट नहीं थी लेकिन पेट भर सकती थी। मुझे ज़्यादा से ज़्यादा खाना अपने पास रखना था, कपड़ों की कोई ज़रूरत नहीं थी। मैं एक ऐसी जगह जाने वाला था जहाँ पर मुझे क्या करना होगा पता नहीं। छः दिनों में पासपोर्ट मेरे पास था, फ्लाइट बुकिंग मैं करवा चुका था और अलास्का में बहुत ठंड होती है तो ठंड वाले कपड़े भी मैंने खरीद रखे थे। लेकिन अब एक खबर जिसने मुझे हैरान कर दिया था। मायामी में एक अजीब सा वायरस फैला था जो लोगों के दिमाग पर असर कर रहा था और लोग उस वायरस से पीड़ित होने के बाद 24 घंटे में ही एक दूसरे को जैसे काटने लगते। डॉक्टर्स का कहना था कि ये बीमारी धीरे धीरे बढ़ रही है, लेकिन इसे काबू में किया जा सकता है। जितने भी लोग इससे इन्फेक्टेड थे उन्हें पकड़ा जा चुका है और ये बीमारी और ज़्यादा नहीं बढ़ने वाली। लेकिन इसके बाद कनाडा में कुछ केसेस आए और धीरे धीरे अगले कुछ दिनों में और ज़्यादा केस आने लगे और मैं अलास्का के एक ऐसे जगह पर था जहां काफ़ी ज़्यादा ठंड होती है और मुझे जाना था चलकर एक ऐसी जगह जो बिल्कुल वीरान थी, जंगलों के बीच, और वहां अगर मैं भटक गया तो मारा जाऊंगा। लेकिन फ़ोन में रेंज नहीं थी, फिर भी मैं उससे बात कर पा रहा था। अलास्का में कई छोटे छोटे शहर बने हुए हैं। मुझे उन शहरों के बीच से तो निकलना था, लेकिन मैं गाड़ी का इस्तेमाल नहीं कर सकता था। मैंने उसको कहा था, गाड़ी का इस्तेमाल करने में क्या बुराई है, गाड़ी से मैं आसानी से वहां पहुंच सकता हूं। उसने कहा, गाड़ी का इस्तेमाल करोगे तो मरने के चांस बढ़ जाएंगे। मैंने तब उसकी बात नहीं सुनी थी और एक ऐसी गाड़ी मैंने किराए पर ली थी जिसका किराया बहुत कम था, पाँच सौ डॉलर, लेकिन वो खटारा गाड़ी थी जिसे चलाना बहुत मुश्किल था। जब मैं उसे चलाकर जाने लगा तो मुझे उसका फ़ोन आया था और फ़ोन से मैंने उसे समझाया, मैं आसानी से जा सकता हूँ, रास्ते में यह गाड़ी छोड़ दूंगा। मैंने उसे बताया हुआ है, ट्रैकिंग सिस्टम गाड़ी में लगा है, वो खुद ब खुद वहाँ पर पिक कर लेगा जहाँ तक तुम जाने को कहो। उसने कहा, गाड़ी तुमने क्यों खरीदी, वो तुम्हारे पीछे पड़ जाएंगे, अब वो तुम्हारे पीछे पड़ जाएंगे, अब और ज़्यादा मुश्किल होगी। मैं समझ नहीं पाया था कौन मेरे पीछे पड़ेंगे, लेकिन जब मुझे पता चला कौन तो मैं भी डर गया था। वहाँ कुछ लोग थे जो मेरा पीछा इसलिए कर रहे थे, मैंने किराए पर गाड़ी ली थी। वहाँ बहुत कम लोग आते हैं, वहाँ रहने वाले लोगों की संख्या कम है। कुछ बुरे लोग इस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं। अगर मुझे मारकर मेरी लाश को दफना देंगे, कोई ढूंढने तक नहीं आएगा। यहाँ इतनी ठंड में, इतनी बर्फ़ में लाशें गली हुई मिलती हैं। सालों बाद, दशकों बाद केस के बारे में पता तक नहीं चलता। मैं गाड़ी भगा रहा था और वो गाड़ी में मेरे पीछे। मैं फ़ोन पर अपने उस साथी से पूछ रहा बचने का रास्ता, और उसने कहा, गाड़ी चलाते रहो, तब तक चलाते रहो जब तक वो तुम्हारे नज़दीक नहीं आते। वो इन्फेक्टेड हो चुके हैं, तुम्हें बस सात घंटे और निकालने हैं, लगाए रखो पीछे उन्हें। सात घंटे में खुद ब खुद वो कमज़ोर हो जाएंगे और तुम्हारी आंखों के सामने वो सच आएगा कि कितने खतरे में है दुनिया।
मैंने गाड़ी काफ़ी ज़्यादा भगाई, गाड़ी में पेट्रोल काफ़ी ज़्यादा था, लेकिन चार घंटे ड्राइव करने के बाद मैं वहाँ सड़कों पर गाड़ी को घुमाता रहा। पुलिस वाले उन वीरान रास्तों में नहीं थे। गोल गोल घुमाता घूम फिर कर वहीं पर आता रहा क्योंकि मुझे जंगल में जाना था। आगे जाने का कोई जैसे रास्ता था ही नहीं, कोई ऐसी सड़क नहीं थी जो जंगल के अंदर की तरफ जाती हो। चार घंटे में जब पेट्रोल खत्म हो गया, वहाँ मैंने गाड़ी एक जगह लगाई और जंगल में मैंने भागना शुरू कर दिया। वो दो लोग थे जिन्होंने मेरी गाड़ी पर भी कई बार फायरिंग की थी, लेकिन मैं किसी तरह उनसे बच पाया। जब मैं जंगल में जा रहा था तो मुझे मेरे साथी ने बताया था, गोली मत चलाना, उनका निशाना कमज़ोर है, गोली तुम्हें कभी नहीं लगेगी, भागते रहना, वो गोली चलाते रहेंगे। मैं भागता रहा और किसी तरह तीन घंटे छिपता छिपाता, और जब सात घंटे बीत गए तो उसने कहा था वो तुम्हारा पीछा अब वैसे नहीं करेंगे। यकीनन वो आसपास थे, लेकिन गोली नहीं चला पा रहे थे। बंदूक उन्होंने फेंक दी, गोलियां मौजूद थी उनके पास, कमर पर बंधा हुआ वो कार्ट्रिज, लेकिन इस्तेमाल नहीं कर पा रहे। वो अजीब सी चाल चलने लगे थे, आंखें फड़फड़ाने लगी थी, मुंह से झाग निकलने लगी थी, और वो जैसे मुर्दा हूं, जैसे ज़ॉम्बी। वो एक दूसरे को काटने की कोशिश कर रहे, वो पेड़ों को काटने की कोशिश कर रहे, इस तरह एक दूसरे को काट रहे, मुझे डरा रहे। मैं भागा और उनसे भागा नहीं जा रहा, उनकी टांगें अकड़ रही, वो शब्द मुंह से निकाल नहीं पा रहे। और तब मैंने अपने उस साथी से पूछा था, ये क्या हुआ इन्हें, ये क्या हुआ? तब उसने कहा था, इनसे दूरी बनाकर रखो, पाँच फुट की दूरी, अगर तुम्हारी सांस में वो वायरस चला गया तुम भी इनके जैसे बन जाओगे। अब तुम गोली चला सकते हो, दोनों के माथे पर एक एक गोली मारना। पहली गोली कोशिश करना कंधे पर मारो, तुम निशाना कंधे का लगाओगे, गोली माथे पर लगेगी। मैंने पहले के कंधे पर गोली चलाने की कोशिश की, निशाना इतना गंदा था, उसके सर पर गोली लगी। वो ये तक जानता था मैं कहाँ गोली चलाऊंगा और कहाँ लगेगी, मेरा निशाना कैसा है। और दूसरी बार उसने कहा, गोली पेड़ पर मारने की कोशिश करना, वो पेड़ जो उसके पीछे है। मैंने पेड़ पर गोली मारने की कोशिश की, दूसरे के भी माथे पर गोली, और दो लाशें मेरे सामने पड़ी थीं। मैंने उससे सवाल पूछा था, मैंने मैंने दो लोगों को मार दिया, मैंने दो लोगों को मार दिया, अब पुलिस मुझे ढूंढेगी, मुझे पकड़ने की कोशिश करेगी, उससे कैसे बचाओगे? माना मैं उस एंटीडोट का इस्तेमाल कर पाऊं, क्या मैं सच में इस वायरस को रोक पाऊंगा इतने भयानक को? और उसके बाद क्या इस सज़ा का फल भी मुझे मिलेगा?
उसने कहा, तुम्हें भविष्य की सोच नहीं रखनी चाहिए, मेरा यकीन मानो, यह वायरस कितनी तेज़ी से फैल रहा है तुम सोच नहीं सकते। पुलिस को और बहुत बड़े काम हैं, अगर उनमें से कोई सही हुआ भी तो बचकर रहना बहुत मुश्किल है। मुझ पर यकीन करो, जैसे जैसे यकीन करते जाओगे मैं धीरे धीरे पूरा सच बताता जाऊंगा। भविष्य के बारे में जानने का समय है, जल्दी से तुम्हें उस जगह पहुंचना होगा। इस वायरस को रोकने का एक ही तरीका है, चलो चलना शुरू करो, एक खास जगह तुम्हें पहुंचना है। मैं उसके कहे अनुसार चलना शुरू हो गया था। मुझे नहीं पता वो मुझे कहाँ ले जाना चाहता था, लेकिन जैसा जैसा वो कहता जा रहा था मैं वैसा वैसा करता जा रहा था। वहाँ मुझे कई लाशें दिख रही थी, पंछियों की लाशें, इंसानों की लाशें। मैं उन्हें देखकर डरता जा रहा था। अगले शहर में जब मैं पहुंचा, उसने कहा था, बंदूक को तैयार रखना, गोली चलानी पड़ेगी निकलने के लिए। मैं जब वहां पहुंचा, ज़ॉम्बीज़ ही ज़ॉम्बीज़ थे। ये कैसा वायरस है? पहले जो महामारी आई थी 2020 की, वो ऐसी नहीं थी, सर्दी खांसी थी। यहाँ तो जैसे दिमाग पर असर होता है, दिमाग पर असर होने के बाद ऐसे हालात बनते हैं। ये सब पागल थे, एक दूसरे को काट रहे, लोग घरों में बंद हो चुके थे, वो खिड़कियों से झांक रहे। यहाँ पर जो इन्फेक्टेड थे उनकी पहचान की जा सकती थी, जो इन्फेक्टेड नहीं थे उनकी पहचान भी की जा सकती थी। मैं किसी को भी अपने करीब आने नहीं दे सकता था। करीब आने का मतलब मैं भी इन्फेक्टेड हो जाता। भले ही मैंने नाक मुंह को ढका हुआ था, लेकिन फिर भी कोई वायरस मेरे शरीर में गया, समझो मैं मरा। वो फोन पर आदमी मुझे जैसा जैसा कहता रहा, मैं उन गलियों से निकला जहां जहां मुझे वो अजीब इन्फेक्टेड लोग दिखे। मैंने गोली चलाई, दूर से भागा। वो भीड़ मेरे पीछे थी, लेकिन तरकीब काम कर गई। वो पानी से डरते थे, पानी से दूर रहते थे, जैसे उन्हें रेबीज हो गई हो ऐसे डरते थे। और आगे वाला वो ठंडा पानी जिसमें मैं भीग गया था, जब मैं उस पानी को पार करके आगे पहुंचा, वो उस हद को पार ही नहीं कर पा रहे थे। वहां से भी बचकर निकला। जो कपड़े मैं लेकर आया था वो बदले, खाना खाया मैंने। खाना खत्म होने की कगार पर था और मुझे 35 किलोमीटर और आगे तक चलना था। वक्त रात का हो गया था और मुझे एक ऐसी जगह तक पहुंचाया गया जहां ज़मीन में खड्डा था और उस खड्डे में मुझे रात बितानी पड़ी। जो जो सामान मैं लाया था वहां पर काम आया। वो बड़ा सा तकिया, वो मोटी चादर, हर चीज़ वहां बिछाई गई। इसी के साथ इंसुलेटर, कंबल, वो।
मेरे बहुत काम आया। ठंड से वो रात मैंने इस तरह से बिताई। अगले दिन 35 किलोमीटर में चला और एक ऐसी जगह पहुंचा जो काफ़ी हाई सिक्योरिटी वाली लग रही थी। चारों तरफ बड़े बड़े बोर्ड्स लगे हुए कि आप अंदर नहीं आ सकते। ये आर्मी का इलाका था। आर्मी का इलाका? आखिर मैं किसी ऐसे बेस में तो नहीं पहुंच गया? अलास्का में बना हुआ एक खास बेस जहां खास एक्सपेरिमेंट होते हों। शायद यहीं पर ये वायरस का कोई एंटीडोट होगा, वायरस से बचने का कोई तरीका होगा, लोगों को बचाने का यही तरीका है। मैं मैं महान बनना चाहता था। जब आपको कोई महान काम करने का मौका मिले तो आपको कुर्बान होने के लिए भी तैयार रहना चाहिए। मैं जब वहाँ आगे बढ़ने लगा, ये आर्मी का बेस ही था, लेकिन वहाँ पर कोई भी ऐसा व्हीकल या प्लेन मौजूद नहीं। खुफिया सी जगह लग रही थी ये, जैसे अंडरग्राउंड बनाया गया कोई बंकर या अंडरग्राउंड बेस हो। यकीनन यहाँ पर रखी गई होगी वो चीज़ और शायद उसका इस्तेमाल किया नहीं गया। लेकिन क्यों? वहाँ पर कई आर्मी वाले मौजूद, लेकिन सभी इन्फेक्टेड थे। बंदूकें पीठ पर टंगी हुई, लेकिन हाथ से एक दूसरे को जैसे पकड़ने की कोशिश कर रहे, काटने की कोशिश कर रहे, खाने की कोशिश कर रहे। वायरस यहाँ भी फैल गया था और मुझे वो फ़ोन पर जैसा जैसा कहता रहा, मैं वैसा वैसा करता रहा। वहाँ उनकी भीड़ थी और मैं जिस बेस में पहुँचने वाला था वहाँ क्या उनकी संख्या ज़्यादा तो नहीं होगी। जब मैं वो बड़े से गेट को खोल पाया था जिसका कोड भी मुझे उस फ़ोन वाले आदमी ने बताया था, मैं अब उस बंकर के लगभग नीचे वाले फ्लोर पे जा रहा। वो लिफ्ट काफ़ी नीचे तक जाने वाली थी और मैं डरता रहा, यहाँ कोई मौजूद तो नहीं। क्या मुझे एंटीडोट यानी इस वायरस से बचने वाली वो चीज़ कहाँ मिलेगी? मैं नीचे पहुंचा और नीचे बंकर बने हुए, लेकिन कोई मौजूद नहीं था। मैं जल्द से जल्द वो चीज़ ढूंढना चाहता था जिससे सबको बचाया जा सके। सबकी इस तरह से तो मौत हो जाएगी, बहुत कम लोग बचेंगे। तब उसने मुझे फ़ोन पर बताया था, क्या तुम जानते हो इस वायरस से इन्फेक्टेड हर किसी की मौत नहीं होगी, 99.9% लोग मारे जाएंगे, लेकिन लेकिन 0.1% लोग इससे इन्फेक्टेड होने के बाद भी उन्हें कुछ नहीं होगा, वो बचे रहेंगे और इस तरह वो बाद में बच पाएंगे अगर उनके हाथों ना मारे गए। 30 दिनों के साइकिल में जो भी इन्फेक्टेड है वो मारा जाएगा, 30 दिन ही वो बच सकता है और बाकी जो इन्फेक्टेड होने के बाद भी ठीक हैं उन्हें बस 30 दिन निकालने हैं और 0.1% में भी 99% मारे जाएंगे और सिर्फ 1% बचेंगे।
यानी धरती पर सिर्फ सात लाख लोग ही बच पाएंगे। मैंने कहा, मैं मैं जल्दी से उन्हें बचाना चाहूंगा, जल्दी से बचाना चाहूंगा। और उसने मुझे फ़ोन पर कहा था, वो लाल वाला बटन दबा दो। जब मैंने वो लाल बटन दबाया, वहाँ कोई कोई मेडिसिन, कोई एंटीडोट निकल कर नहीं आया। वो जो मोटा दरवाज़ा था वो बंद हो चुका था, जिसे सिर्फ अंदर से ही खोला जा सकता था नंबर्स के ज़रिए। और मुझे फ़ोन पर उसने कोई नंबर नहीं बताया। मैंने उसको कहा, नंबर, मुझे नंबर बताओ, मैं बाहर निकल सकता हूँ, मैं बाहर कैसे जाऊँगा, क्या एंटीडोट कहाँ है? तब उसने कहा, क्या तुम मुझ पर भरोसा करते हो अब? क्या तुम मुझ पर पूरा भरोसा करते हो? मैंने कहा हाँ। उसने कहा, मैं भी तुम पर पूरा भरोसा करता हूँ। जानते हो क्यों मैं क्यों तुम पर भरोसा करता हूँ? क्योंकि मैं तुम्हें बचाना चाहता था, मैं खुद को बचाना चाहता था। मैं तुम्हारा भविष्य हूँ। इस बंकर में कैद बीस साल बाद मुझे यहाँ बहुत सारी चीज़ें मिली, जिनमें से एक थी इतिहास में कांटेक्ट कर पाना। जैसा तुम्हारा इतिहास है वैसा मेरा इतिहास है। मैंने खुद को बचाया और ये मुझे भविष्य में समझ आया। इस वायरस को रोका नहीं जा सकता, जिस तरह से नियति आती है जिसे रोका नहीं जा सकता, बस खुद को बचाया जा सकता है। ये बंकर में वो वायरस नहीं पहुंच पाएगा, क्योंकि खास कोड से ही बाहर निकला जा सकता है। जो लोगों के लिए ये बंकर बनाया गया था वो सबसे पहले इन्फेक्ट हुए, इसीलिए यहाँ कोई नहीं आने वाला। और तुम्हें जिंदा रहने के लिए, बचने के लिए बीस सालों तक यहाँ रहना होगा। बीस सालों बाद बाहर की दुनिया अलग होगी और तब तुम बचकर निकल पाओगे। यहाँ खाने का सारा सामान है, पीने का सारा सामान है, रहने के लिए हर चीज़ मौजूद है। यहाँ और कोई आने वाला नहीं, जाने वाला नहीं। तबाही बाहर होगी। जो लोग बचेंगे वो भी मारने की कोशिश करेंगे, दोबारा जिंदा रहने की कोशिश करेंगे, और अगर उन्हें पता लगा यहाँ खाने की चीज़ है तो वो आसानी से यहाँ आने की कोशिश करेंगे और तुम्हें समय नहीं मिलेगा। तुम्हारा भविष्य बीस सालों तक यहीं पर है। उसके बाद जब तुम बाहर निकलोगे, बहुत कम लोग बचे होंगे, लेकिन वो ठीक होंगे, इन्फेक्टेड नहीं होंगे, बीमारियां खत्म हो चुकी होंगी, इंसान दोबारा उन्नति के रास्ते पर निकलने की कोशिश करेंगे। हजार साल पीछे आबादी पहुंच जाएगी। बस मुझे इतना ही बताया गया। ना कभी उस फ़ोन पर दोबारा मैसेज आया, ना मुझे कोई कॉल आई।
मैं उन शब्दों को भूल नहीं पा रहा। क्या मैंने खुद को बचाया? लेकिन अगर मैंने भविष्य में ऐसा नहीं किया तो क्या इतिहास बदल जाएगा? लेकिन क्या मैं वैसा बन जाऊंगा? मैंने खुद को बचाकर हासिल क्या किया? मुझे लग रहा था मैं दुनिया को बचा सकता हूं, लेकिन शायद मैंने सिर्फ खुद को बचाया था। यहाँ कैद बीस साल की, हाँ, और ये इतना बड़ा बंकर है, इतनी लंबी सुरंग है कि मैं दूर दूर तक जाकर देखूंगा, क्या ढूंढ सकता हूँ, क्या कर सकता हूँ, भविष्य कैसा होने वाला है इंसानों का जो बचे होंगे। सात लाख बचेंगे, धीरे धीरे ये संख्या एक लाख से कम होगी और तब इंसान जान पाएंगे बचने के लिए, आगे बढ़ने के लिए हमें फिर से शुरुआत करनी होगी। लेकिन क्या आप ये चीज़ देख चुके हैं? क्या आपको पता है भविष्य में क्या होने वाला है? और क्या आप उन लोगों में हैं जो इन्फेक्टेड होने के बाद भी जिंदा बच पाएंगे, या बचे हुए में से वो इन्फेक्टेड का खाना नहीं बनेंगे जो बाकी बचेंगे, और उसके बाद भूखमरी से बचेंगे और उसके बाद खुद जिंदा रह पाएंगे? क्या आप उनमें से एक हैं? भविष्य भयानक है, तैयार हो जाइए।